दोस्तों, टाइम इज मनी. जो आदमी टाइम खराब करता है उसका मतलब जो समय की हत्या करता है वो आत्महत्या करता है। आज के टाइम पर आपके लिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट असेट्स है वो है आपका टाइम। कोविड में ऑलरेडी बहुत कंपटीशन है, आर्थिक मंदी धीरे धीरे आ चुकी है। अब हमारे सामने एक ही क्वेश्चन है कि कैसे हम अपना प्रॉफिटेबल बिजनेस स्टार्ट करें या फिर हम अपने बिजनेस को किस तरह से एक्सपेंशन में लेके जाएं कि हमें प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज्यादा हो और किसी भी तरह की मंदी हमारे बिजनेस पर इफेक्ट नहीं डालनी चाहिए। आज मैं सिंगल वीडियो में बताने वाला हूं आपको कैसे आप ऐसी प्रॉफिटेबल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाएंगे। इंडिया में कितना भी कर लीजिए उसके बराबर मैन्युफैक्चरिंग के बराबर उस यूनिट के बराबर आप प्रॉफिट कमा ही नहीं सकते। Hey, I am Opesh Singh. Welcome friends, welcome to our show the Money Show season 2.0. I am here to talk about your business, finance and money. और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Madagascar की। मैंने कल आपको बताया था Madagascar में हम बिजनेस क्यों करें, why Madagascar should be our next business destination. और उसके मैंने आपको बहुत सारे स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स बताए थे कि बहुत सारे आपको टैक्स बेनिफिट्स मिल रहे हैं, 5 year no tax as well as after 5 year 10%। इसके अलावा बहुत सारी अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटीज आपको Madagascar दे रहा है। लेकिन आज के शो में मैं सिंगल वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपना बिजनेस स्टार्ट करेंगे लो इन्वेस्टमेंट में, कैसे आप अपने बिजनेस को एक्सपेंड करेंगे नियर बाई 7 टू 8 कंट्रीज में, कैसे आप इंडिया, चाइना, बांग्लादेश की अदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को कंप्लीट कर सकते हैं कम अमाउंट में अपना सेटअप कर कर और प्रॉफिटेबल प्राइस पर। अप टू 20 ईयर आप टैक्स का बेनिफिट उठाएंगे जो आपको इंडिया में, चाइना के अंदर, बांग्लादेश में या पाकिस्तान में मिल ही नहीं सकता। दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको प्लानिंग क्या करनी है। दोस्तों Madagascar की कैपिटल है अंतानानारिवो। मैं कई बार Madagascar जा चुका हूं। Madagascar के अंदर मलागासी लैंग्वेज बोली जाती है as well as French. Madagascar की करेंसी है मालागासी अराइरी। दोस्तों डिफरेंट कंट्रीज में मैं मेरे बहुत सारे क्लाइंट्स का बिजनेस सेटअप कराने जाता हूं। अनफॉर्चुनेटली मेरे पास कुछ Madagascar के करेंसी पड़ी हुई है, आप देख सकते हैं। ये Madagascar का 20,000 का नोट है। हर डिफरेंट कंट्री के अंदर डिफरेंट करेंसी होती है। बहुत सारी कंट्रीज में आप डिफरेंट टाइप की करेंसी यूज कर सकते हैं। जैसे कि जिम्बाब्वे, जिम्बाब्वे ने अपने अंदर सारी कंट्री करेंसीज को अलाउ कर रखा है। बहुत सारी कंट्रीज में सिंगल करेंसी चलती है, जैसे कि CFA franc nearly 14-15 countries में एक ही करेंसी है।
तो दोस्तों आपको प्लानिंग करनी होती है अपने बेटर फ्यूचर के लिए। Madagascar की बात करते हैं। Madagascar में आज हम डिस्कस करेंगे कैसे आप किस सेक्टर में आप किस तरह की स्ट्रेटेजी बनाएंगे, प्लानिंग बनाएंगे और कैसे उसको इंप्लीमेंटेशन करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की, कि क्यों हम Madagascar में मैन्युफैक्चरिंग डालें। दोस्तों सबसे पहला बेनिफिट है Madagascar का, आपको फाइव ईयर टैक्स हॉलिडे मिलता है, यानी कि पांच साल तक आपको कोई टैक्स नहीं देना है। मैं इसको आपको सिंपल शब्दों में समझाना चाहता हूं जिससे कि आपको पता चले इसका बेनिफिट का लॉन्ग टाइम पर हमें कितना इफेक्ट पड़ता है। दोस्तों अगर आपको Madagascar के अंदर बिजनेस स्टार्ट करना है तो आपको किसी भी तरह की मैन्युफैक्चरिंग डालनी है, वो डालनी है export driven manufacturing. Export driven manufacturing का मतलब है ऐसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड होती हैं, उसका फायदा मिलता है हमको। Madagascar की गवर्नमेंट फाइव ईयर टैक्स हॉलिडे देती है। इंडिया के अंदर हम किसी भी तरह की फैक्ट्री लगाएं थर्टी परसेंट हमें टैक्स देना है, लेकिन अगर हम Madagascar में किसी भी तरह का प्रोजेक्ट लगाएं तो हमको जीरो परसेंट टैक्स देना है। यानी आज से आने वाले पांच साल आप जो भी बेचिएगा उसका हंड्रेड परसेंट पैसा आपका है, आपको गवर्नमेंट को कुछ भी नहीं देना है। एज वेल एज आपको पांच साल बाद क्या करना है, पांच साल बाद देना है केवल टेन परसेंट। अब आप इसको बड़े सिनेरियो में देखिए, आज से एक बीस साल का हम प्रोजेक्ट लेके गए, आपने इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाई, आपको आज से लेकर आजीवन जब तक आप बिजनेस कर रहे हैं थर्टी परसेंट टैक्स देना है। लेकिन आपको अगर Madagascar में बिजनेस करना है तो पांच साल तक तो कुछ नहीं देना और पांच साल के बाद में टेन परसेंट देना है। इसका मतलब आप इंडिया की किसी भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट हमेशा ज्यादा कमाएंगे आफ्टर फाइव ईयर, और फाइव ईयर तक थर्टी परसेंट प्रॉफिट इंडिया की किसी भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से ज्यादा कमाएंगे। अब क्वेश्चन ये आता है, इंडिया में हम प्रोडक्शन करते हैं, इंडिया एक बहुत बड़ा मार्केट है, Madagascar एक छोटा मार्केट, एक डोमेस्टिक मार्केट है। दोस्तों Madagascar के साथ जब आप एक एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनी बनाते हैं, मैंने शुरू में ही बोला आपको मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वो डालनी है जो एक्सपोर्ट ड्रिवन हो। उसका फायदा क्या होता है, Madagascar में आप जब मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, डोमेस्टिक मार्केट ऑलरेडी बहुत प्रॉफिटेबल मार्केट है क्योंकि लेस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। इंडिया के अंदर डोमेस्टिक मार्केट profitable market क्यों नहीं है? इंडिया के अंदर हर डिस्ट्रिक्ट के में, हर सिटी में, हर स्टेट में बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट आपको देखने को मिल जाएंगी सिंगल प्रोडक्ट्स की। चाहे आप वाटर बोटलिंग प्लांट हो, चाहे बिस्किट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हो, चाहे सोप डिटर्जेंट से रिलेटेड हो कि या सबमर्सिबल मोटर का प्लांट हो, किसी भी तरह की यूनिट आपने लगा रखी है, आपके 200, 300, 500 किलोमीटर के दरमियान आपको दूसरी यूनिट मिली जाएगी। तो इतना कंपटीशन जहां है, हम वहां डोमेस्टिक मार्केट में कभी सर्वाइव नहीं कर पाते। ऊपर से देना है थर्टी परसेंट टैक्स। अब हम बात करते हैं Madagascar की। Madagascar में पहली बात तो लेस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं, आप अपनी मोनोपोली क्रिएट कर लेते हैं। आज इंडिया में आपको उसी इन्वेस्टमेंट में क्रेडिट पे माल देना पड़ता है, मैनु Madagascar के अंदर कैश टू कैश बिजनेस चलेगा।
क्योंकि मोनोपोली है, जो आदमी आपसे नहीं लेगा इंडिया चाइना बांग्लादेश से मंगवाएगा, उसको वो चीज शिपमेंट कॉस्ट के साथ बहुत कॉस्टली पड़ेगी, लेकिन आपसे लेने में उसको सस्ता भी पड़ेगा, प्रॉफिटेबल भी है, ट्रस्ट भी है, क्योंकि आप एक लोकल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाकर बैठे हैं। लोकल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का अब्रोड के अंदर मतलब ये नहीं होता जैसे हम इंडिया में बोलते हैं कि ओवरसीज का प्रोडक्ट आ रहा है, बहुत कॉस्टली है, बहुत बेटर क्वालिटी होगा, और हमारी local small small manufacturing unit better quality product नहीं बनाती हैं। आप उनके लिए लोकल नहीं है, आप एक International कंपनी है जो उनकी कंट्री में एक बेटर नो how technology के साथ में वर्क कर रही है। तो दोस्तों सबसे पहली बात, डोमेस्टिक मार्केट बहुत अच्छा है। दूसरा, एक्सपोर्ट ड्रिवन का फायदा। जितनी भी कंट्री है मेडागास्कर के पास में, जैसे हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका, अफ्रीका की सबसे डेवलप कंट्री, अगर आप वहां पर कोई भी बिजनेस करने जाते हैं आपको बहुत बड़े अमाउंट से इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। थोड़ा सा कैलकुलेट कर लेते हैं, इंडिया से अगर एक बिस्किट का कंटेनर साउथ अफ्रीका जाता है, मतलब 8,500 किलोमीटर के आसपास इंडिया से वो चीज जाती है, शिपमेंट कॉस्ट बहुत ज्यादा है। लेकिन वही बिस्किट मेडागास्कर से साउथ अफ्रीका जाता है तो 2740 किलोमीटर की दूरी है, शिपमेंट कॉस्ट बहुत कम है। मतलब मेडागास्कर में बना हुआ प्रोडक्ट शिपमेंट के हिसाब से साउथ अफ्रीका में चीप है। साउथ अफ्रीका के पास में पड़ता है Namibia, Angola, Mozambique, Malawi, Zambia, Zimbabwe, ऐसी कंट्रीज 7 टू 8 कंट्रीज बड़ी कंट्री हैं जहां आप इजीली अपने प्रोडक्ट को लॉन्च कर सकते हैं। इंडिया, चाइना, बांग्लादेश यानी सबसे सस्ता बनाने वाला मार्केट, चाहे वो सस्ता बना रहा है, अगर वो मार्केट से भी प्रोडक्ट वहां जाता है 8000 किलोमीटर दूर तो शिपमेंट वाइज बहुत कॉस्टली हो जाता है। और वही प्रोडक्ट अगर 2700 किलोमीटर से आता है तो शिपमेंट वाइज चीप हो जाता है। अब आप कहेंगे सर ठीक है मार्जिन कम होगा, फैक्ट्री हमारी इंडिया में लग रही है। दोस्तों मार्जिन पे भी बड़ा अंतर है। पहली बात, इंडिया में आप कितना भी कमा के लाएंगे 30% टैक्स है आपके ऊपर, वहां आपके ऊपर 0% tax up to 5 year, और आफ्टर 5 ईयर कितना टैक्स है? 10% ओनली। इंडिया की कोई भी कंपनी अगर 10% के मार्जिन पर यहां से South Africa, Zimbabwe, Angola, Namibia, Namibia, Botswana as well as Zambia, Malawi जैसी कंट्रीज में माल भेजती है। सबसे बड़ा मार्केट इंडियंस के लिए तंजानिया, अगर वहां तक हम माल भेजते हैं तो हमारी शिपमेंट कॉस्ट बहुत ज्यादा है। अगर हम फिर भी 10% मार्जिन लेते हैं, अगर हम एक ऐसी कंट्री से माल भेजें जहां शिपमेंट कॉस्ट कम है और एज वेल एज हमको टैक्स में 30% का प्रॉफिट है, तो हमारा प्रॉफिट हो गया 40%। दोस्तों 40% बहुत बड़ा अंतर है। अगर 10 लाख का माल अगर आप 20 लाख में बेच रहे हैं तो आपको वहीं 40 लाख 45 लाख बचता है। That be called profit, real profit. Rotation नहीं घूम रहा है, असली में पैसा आ रहा है। ये मनी डिफरेंट करेंसीज में आप ले रहे हैं। ये जो पैसा है ना, ये ले जाके आपको बनाता है मल्टी मिलेनियर्स। अगर आपको मल्टी मिलेनियर बनना है, सक्सेसफुल Businessman बनना है, तो आपको चाहिए राइट प्लानिंग। अब दोस्तों हम सोचते हैं, मानिए चलो ठीक है, कि हमने Madagascar की बजाय इंडिया से लिए 10 परसेंट मार्जिन है और हमारा प्रॉफिट कैसे बढ़ सकता है। दोस्तों, मैंने कल ही आपको Madagascar के बारे में बताया था मनी शो के कल के एपिसोड में। Madagascar के अंदर आपको मिलेगी एक फेवरेबल क्लाइमेट, आपको मिलेगा फर्टाइल लैंड और एक ऐसी कंट्री जहाँ मिलेगी आपको लो कॉस्ट इनपुट की लेबर। मतलब इंडिया से सस्ती लेबर में प्रोडक्शन हो रहा है, टैक्स हॉलीडे के साथ प्रोडक्शन हो रहा है, इंडिया से कम शिपमेंट में दूसरी कंट्रीज में एक्सपोर्ट हो रहा है। एक बच्चा भी समझ सकता है कितना जबरदस्त मार्जिन है। दोस्तों, अब एक आदमी का क्वेश्चन है, बहुत सारे लोग पूछते हैं हमारे पास में रेगुलर कि कई बार मैं कई कंट्रीज की बताता हूँ तो लोग कहते हैं सर कि हम उसी कंट्री में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट क्यों नहीं डाल लेते जहाँ आप टारगेट करने कह रहे हैं। तो मैंने आपको शुरू में एक ही चीज बोली थी, Madagascar है लो इन्वेस्टमेंट कंट्री, यानी कम अमाउंट में आप यूनिट लगा सकते हैं। अगर हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका की, अगर हम साउथ अफ्रीका को टारगेट करते हैं तो सबसे बेटर ऑप्शन आता है साउथ अफ्रीका के अंदर फैक्ट्री लगा लें। लेकिन साउथ अफ्रीका के अंदर आपको एक कंपनी सेटअप करने के लिए मिनिमम कॉस्ट आती है वन मिलियन यूएस डॉलर, बहुत बड़ा अमाउंट है, छह सात करोड़ रुपए। अगर आप यही फैक्ट्री इंडस्ट्री मोजाम्बिक में लगाना चाहते हैं, seventy thousand US dollar minimum है, चाहे कितना भी छोटा प्लांट लगा लो। Malawi fifty thousand US dollar. Angola की अगर हम बात करें दोस्तों, अंगोला के अंदर वन मिलियन यूएस डॉलर जो कि रिसेंटली किया गया है, आज से डेढ़ साल पहले अंगोला में कोई भी सेक्टर, किसी भी सेक्टर में आप एंट्री कर लीजिए, आपको फैक्ट्री लगाने के लिए मिनिमम टेन मिलियन यूएस डॉलर चाहिए थे। अभी तो उन्होंने घटाकर कम कर कर कोविड में वन मिलियन यूएस डॉलर कर दिया। फिर भी बहुत बड़ा मार्केट है एक छोटे से इंडिया के मिडिल क्लास Businessman के लिए, बहुत बड़ा मार्ग, बहुत बड़ा अंतर है साढ़े सात करोड़ रुपए में लगा के फैक्ट्री लगाना। तो उनके लिए तो बेटर ऑप्शन है, या तो इंडिया में काम करें, यहीं से एक्सपोर्ट करें, कम मार्जिन कमा लेंगे। लेकिन यही चीज आप अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कम अमाउंट में Madagascar में लगाते हैं और इन्हीं कंट्रियों को कवर करते हैं, क्योंकि ये Madagascar की नेबर कंट्रीज है। मेडागा, Madagascar एक अफ्रीकन कंट्री है, आइलैंड कंट्री है, और ये इसके बहुत ही पास पड़ता है साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका का और Madagascar का बायलैटरल ट्रीटी है। साउथ अफ्रीका Madagascar का मेन ट्रेड पार्टनर है, मतलब Madagascar से साउथ अफ्रीका जाने वाले प्रोडक्ट की संख्या बहुत ज्यादा है। वो सारे प्रोडक्ट जो आप इंडिया से South Africa, Tanzania, Malawi, Mozambique, Angola, Namibia जैसी कंट्रीज में एक्सपोर्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट डाटा कैलकुलेट कर सकते हैं, चाहे बिस्किट है, डिटर्जेंट है, सोप है, सबमर्सिबल मोटर, इलेक्ट्रिक वायर्स, कोई भी आइटम उसकी अगर आप यूनिट में Madagascar में लगाते हैं, चीप लेबर के अंदर आपका माल बनेगा, लेस कैपिटल में आप फ्री हैं, जितना बजट आपके पास है उसके अंदर कम प्रोडक्शन लाइन के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। एक्सपोर्ट में आपको इंडिया से 40% मार्जिन ज्यादा मिलेगा, as well as local domestic market में cash to cash profitable price पे आप माल निकालेंगे।
और टैक्स हॉलीडे कम से कम ट्वेंटी ईयर। एक ऐसी फैक्ट्री, एक ऐसा विजन, आने वाले बीस साल केवल प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। दोस्तों, मैन्युफैक्चरिंग में बहुत सारी संभावनाएं हैं। Madagascar मैं काफी बार गया हूं, Madagascar मैंने पूरा एक्सप्लोर किया हुआ है। अभी अनडेवलप्ड कंट्री है, इजीली आप इसके डेवलपमेंट में साथ दे सकते हैं, इसकी बहुत सारी बेटर पॉलिसीज का फायदा उठा सकते हैं। मैंने कल ही आपको वीडियो में बताया था, चाहे टूरिस्ट सेक्टर हो, टूरिज्म का सेक्टर हो, एनर्जी सेक्टर हो, इंडस्ट्री सेक्टर हो या कंस्ट्रक्शन सेक्टर, आपको 50% टैक्स रिडक्शन मिलेगा हर सेक्टर में। लेकिन अगर स्पेशली एक्सपोर्ट से रिलेटेड कंपनीज की बात करें, 100% reduction, up to five year no tax, after five year only ten percent, minimum corporate income tax only ten percent. ये आपको एक प्रॉफिट देता है। Madagascar में ऐसा नहीं है आप केवल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगा सकते हैं। Madagascar एक इतनी प्यारी कंट्री है जहां आप बहुत सारे अदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। Madagascar में आप इंफ्रास्ट्रक्चर में जा सकते हैं, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर अभी डेवलप हो रहा है, रियल एस्टेट अभी डेवलप हो रहा है, नई नई सिटी डेवलप हो रही है, कंट्री ग्रो हो रही है, तो आपको वहां इंफ्रास्ट्रक्चर की असीम संभावनाएं हैं और आप इजीली उनके अंदर एंट्री कर सकते हैं। बताने की जरूरत नहीं है, एक अनडेवलप्ड कंट्री में इंफ्रास्ट्रक्चर वहां का की पॉइंट होता है जिसकी वहां सबसे ज्यादा जरूरत होती है। दोस्तों, अगर हम बात करें माइनिंग की, मैंने कल ही आपको बताया था, टाटा, एस्सार, जिंदल जैसी कंपनीज ऑलरेडी पाइपलाइन में है। बहुत सारे प्रोडक्ट, कोबाल्ट, क्रोमियम जैसे प्रोडक्ट वहां मिलते हैं, जैसे मिनरल्स वहां मिलते हैं। आज आप जेम्स स्टोन में जा सकते हैं, ज्यादातर वहां का जेम्स स्टोन इलीगली एक्सपोर्ट कर दिया जाता है, लेकिन आप एक प्रॉपर मैनर के अंदर जेम्स स्टोन के अंदर जा सकते हैं, कोबाल्ट, क्रोमियम जैसे एसेट्स के अंदर जा सकते हैं और आप माइनिंग में एक बेटर फ्यूचर बना सकते हैं। माइनिंग में भी आपको टैक्स हॉलीडे मिलता है, मिनिमम कैपिटल की रिक्वायरमेंट से आपको छूट मिलती है अगर आपका more than 50 million US dollar का इन्वेस्टमेंट है। दोस्तों, माइनिंग के अंदर इन्होंने एक मिनिमम कैपिटल की रिक्वायरमेंट लगा रखी है टैक्स हॉलीडे लेने के लिए। टैक्स हॉलीडे नहीं लेना, मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स देना है तो आप स्मॉल स्केल में भी जा सकते हैं, लेकिन टैक्स हॉलीडे लेना है तो आपको एक कमिटमेंट देना होता है कि अप टू 50 मिलियन यूएस डॉलर आप एक्सपेंशन करेंगे और आप उस टैक्स हॉलीडे का बेनिफिट उठाकर नियर बाय कंट्रीज में बड़ी बड़ी इंडस्ट्री वाले सेक्टर्स में इन प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, बहुत सारे मिनरल को एक्सप्लोर कर सकते हैं और आपको प्लांट मशीनरी लाने पर भी टैक्स फ्री है। लोकल प्लांट मशीनरी अगर आप परचेज करते हैं तो जो लोकल वैट है वो भी रीइंबर्स्ड हो जाता है। इतने सारे बेनिफिट आपको तीनों सेक्टर में मिल रहे हैं। बहुत बड़ी कंट्री नियर बाई है, उनमें आप इजीली अपनी एंट्री कर सकते हैं आपके खुद के ब्रांडेड प्रोडक्ट के साथ में।
जो लोग चाहते हैं हम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ना ले जाएं तो आप अपनी पैकेजिंग यूनिट लगा सकते हैं, आप एक असेंबलिंग प्लांट वहां सेटअप कर सकते हैं और ये सारे बेनिफिट वहां उठा सकते हैं। जरूरी नहीं है डिटर्जेंट वहीं जाके बनाया जाए, पैकेजिंग हो सकती है। प्लानिंग के साथ आप वर्क कीजिए और उसका बेनिफिट उठाइए। उससे क्या होता है, एक स्ट्रेटेजी आपको आगे लेके जाती है, एक प्लानिंग आपको लेके आगे लेके जाती है, तब जाके आप बेटर मार्जिन कमाते हैं। मेरा एक ही सिंपल क्वेश्चन, आज जितने लोग वीडियो देख रहे हैं, तीस परसेंट टैक्स देते हैं और जबरदस्ती कोशिश भी करते हैं टैक्स कम देने की, और उसके बावजूद हमको पैसा नहीं मिलता है, क्रेडिट पे माल देते हैं, सौ लोगों को माल देते हैं, बीस तो कह देते हैं कोरोना आ गया, कभी कुछ आ गया, कभी कुछ आ गया, और आपका पैसा आता ही नहीं है, डूब ही जाते हैं। क्यों ना हम एक ऐसे मार्केट में अपनी फैक्ट्री इंडस्ट्री लगाएं, या इंडिया के अंदर आपकी फैक्ट्री इंडस्ट्री बेटर मैनर में नहीं चल रही है, आपको बहुत सारे लोग हैं इंडिया के अंदर समरसेबल मोटर से लेकर डिटर्जेंट पाउडर तक, बिस्किट मैन्युफैक्चरर से लेकर डायपर मैन्युफैक्चरर तक, टूथपेस्ट बनाने से लेकर हर्बल प्रोडक्ट वाले बहुत सारे लोग जिनकी फैक्ट्री इंडस्ट्री प्रॉफिट पर नहीं चल रही है। आप अपने पूरे के पूरे प्लांट को उठाकर यूज्ड प्लांट को ले जाकर एक बेटर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट दोबारा इंस्टॉल कर सकते हैं, सारे टैक्स बेनिफिट के साथ में। जो प्लांट मशीनरी आज हमें यहां पैसा नहीं दे रहा, दो ही चॉइस हैं, या तो बंद कर दें और हम घाटे में और घाटा खा के बैठ जाएं, या फिर हम एक better place, better country choose कर कर प्लांट और मशीनरी को वहां से ले जाकर दूसरी जगह शिफ्ट कर दें। दोस्तों बिजनेस में शिफ्टिंग करनी पड़ती है, अगर बिजनेस प्रॉफिटेबल नहीं है तो आपको चेंज करना पड़ता है। मैं रेगुलर बोलता आ रहा हूं, कोरोना काल है, कोरोना के साथ जीना है। बहुत सारे लोगों ने हमारी बात मानी और उन्होंने अपना रेगुलर बेटर बिजनेस स्टार्ट कर लिया, बेटर लेवल में वो लोग एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं, बहुत सारी कंट्रीज में वो आगे जा चुके हैं, अपने प्रोडक्ट लॉन्च कर चुके हैं। आप भी कर सकते हैं, चाहे इंडिया से टारगेट करें, चाहे उस कंट्री में जाकर जिस मार्केट में माल बेचना है उस मार्केट में बैठकर माल बेचिए। आपको प्लानिंग करनी होगी। इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात करता हूं तो Madagascar में इंडिया से बहुत सारे गुड्स जाते हैं। सबसे नंबर वन पे आता है फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट, सीरियल्स, क्लॉथ, ये ऐसे चीजें हैं, प्लांट एंड मशीनरी जो इंडिया से बहुत जाती है। सबसे खुशी की बात है Madagascar जैसी कंट्री में ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा इंडियन रहते हैं, बहुत सारे चार पांच इंडियन रेस्टोरेंट्स भी हैं। जैसे मैंने कल बताया था लिटिल इंडिया एक वहां का बहुत अच्छा फेमस रेस्टोरेंट है। ट्वेंटी थाउजेंड इंडियंस में से सेवनटीन थाउजेंड उनका तो ओरिजिन ही Madagascar का है, इंडियन है। टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड से ज्यादा इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स हैं। एक ऐसी कंट्री जहां इंडियन को पसंद किया जाता है, एक ऐसी कंट्री जहां आप अपने आप को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं, एक ऐसी कंट्री जहां से आप बहुत बड़ी कंट्रीज को टारगेट कर सकते हैं, जहां इंडिया से डेली आप ट्राई कर रहे हैं कस्टमर को कैच करने, कर नहीं पा रहे हैं, फिर वहां जाकर फैक्ट्री डालने के बाद भी टैक्स ज्यादा देना है।
आपको टैक्स कम देना है, आपका माल वहाँ से वहाँ इजीली जा सकता है। आप इजीली Madagascar से अंगोला जैसी कंट्री को टारगेट कर सकते हैं। साउथ अफ्रीका वहाँ का मेन ट्रेड पार्टनर है। चाहे इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जाओ, चाहे फैक्ट्री शिफ्ट करके जाओ, चाहे मिनरल माइनिंग में जाओ, आप इजीली अपने आप को एक नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं। हर आदमी अपनी जिंदगी में बदलाव कर सकता है, कोशिश आपको खुद को करनी है। दोस्तों, मैं हमेशा पूरी कोशिश करता हूं, अपना हंड्रेड परसेंट देता हूं जो मैंने अपने पंद्रह साल के बिजनेस एक्सपीरियंस में सीखा है। आज मैं आपको रेगुलर मनी शो में बता रहा हूं कैसे मैंने अपनी स्ट्रेटेजीज अप्लाई की हैं, किस तरह से मैं एक कंट्री से दूसरी कंट्री में गया। आज से ग्यारह साल पहले हमने हमारा बिजनेस स्टार्ट किया था इथियोपिया से। ईस्ट अफ्रीका की एक कंट्री है। इथियोपिया से हम घाना पहुंचे, घाना से आज दूसरी कंट्रीज में वर्क कर रहे हैं, तीसरी में वर्क कर रहे हैं। धीरे धीरे जाकर हमने अपने बिजनेस को टेन कंट्री तक ले गए। हर जगह हमने स्ट्रेटेजी अप्लाई की, रास्ता निकाला और प्रॉफिट कैसे बचाया जाए और उसको कैसे बढ़ाया जाए, यही मेन मोटिव होता है। हम सबका एक ही मोटिव है, हमारा बिजनेस किसी भी कोविड में, किसी भी लॉकडाउन के अंदर, किसी भी कैंसर में, किसी भी एक्सीडेंट में हमारा बिजनेस नहीं रुकना चाहिए। लाइफ में परेशानियां आती हैं, लेकिन जब आपका पैसा आपके लिए पैसा बनाता रहता है तो आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ता। उसके लिए प्लानिंग सही होनी चाहिए। मैं आपके, मैंने आज आपको एक ऐसी कंट्री बताई है जहां बहुत सारे लोग अपना कैरियर चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे लोग जैसे कि doctor Agarwal eye hospitals, Jindal, Sahara India जैसी कंपनी जहां Madagascar में बिजनेस कर रही हैं, वहां आप भी जा सकते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट, कैपिटल की कोई शर्त नहीं है कि मिनिमम इन्वेस्टमेंट इतना करना है, लोकल कंटेंट की कोई जरूरत नहीं है, कोई लोकल पार्टनर की रिक्वायरमेंट नहीं है, हंड्रेड परसेंट फॉरेन ओन्ड कंपनी बना सकते हैं। जब आपको इतने सारे बेनिफिट मिल रहे हैं तो आपको शुरू कर देना चाहिए आपका profitable business. This is the right time आपकी स्ट्रेटेजी और प्लानिंग करने के लिए, जिससे कि आप अपना profitable business खड़ा कर सकें। दोस्तों, अगर आप रियल एस्टेट में हैं, होटल, रेस्टोरेंट, किसी भी ऐसे सेक्टर में जिसमें प्रॉफिट नहीं है, प्रॉपर्टी के अंदर, तो चेंज कर दीजिए। जॉब जिसमें आपको ग्रोथ नहीं मिल रही, आप समझते हैं आपके अंदर पोटेंशियल है, तो किसका वेट कर रहे हैं? पैसा कम है तो भी कंट्रीज अवेलेबल हैं जहां आप अपना फ्यूचर बेटर वे में खड़ा कर सकते हैं। पैसा ज्यादा है तो और बेटर वे में जा सकते हैं। मैंने आपको बताया था इंडिया से ही आप इन कंट्रीज को टारगेट कर सकते हैं एक्सपोर्ट कर कर, वर्क फॉर होम से, यानी अपने घर में इस लॉकडाउन में बैठकर भी आप बहुत सारी कंट्रीज में माल बेच सकते हैं डायरेक्ट अप्रोच के साथ में। तो अपने आप को खड़ा कर लीजिए, रेडी कर लीजिए बैटल ऑफ बिजनेस के लिए। सी यू सून फ्रेंड्स।